Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का chapter number 5, lecture number 5, congestive heart failure. इस टर्म से बहुत अच्छे से वाकिफ हो, फार्माकोथेरेपेटिक्स में हम लोगों ने बहुत डिटेल में इसको कर रखा है ना। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कुछ बताने की जरूरत नहीं है स्टार्टिंग में कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, लेकिन क्योंकि हमको तो अपना करना है पूरा कंप्लीट, तो फार्माकोथेरेपेटिक्स वाला ही पूरा डेफिनेशन और जो कॉन्सेप्ट है इसका स्टार्टिंग का उठा करके मैंने यहाँ रख दिया है। स्टार्टिंग का थोड़ा सा, पूरा डिटेल नहीं, फुल डिटेल में जाने के लिए आप वहां जाएंगे और congestive heart failure को डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या होता है congestive heart failure, आओ देख लें। तो कह रहा है हार्ट फेलियर कह लो या congestive heart failure करो, प्रोग्रेसिव क्लिनिकल सिंड्रोम है, क्रम से बढ़े, प्रोग्रेसिव मतलब धीरे धीरे करके बढ़ेगी ये। Caused by inability of the heart, ये एक हार्ट की इनेबिलिटी होती है, हार्ट की अक्षमता होती है कि वो पंप नहीं कर पाता है सफिशिएंट ब्लड को, जिससे कि बॉडी की जो नीड है मेटाबॉलिक वो पूरी हो सके। यानी बॉडी को जहां जहां ब्लड चाहिए वहां पे पूरी तरीके से पर्याप्त मात्रा में पंप नहीं कर पाता है, वही क्या कहलाता है, congestive heart failure या हार्ट फेलियर। हार्ट फेलियर कह लो या congestive heart failure can result from any disorder that reduces ventricular filling. कोई भी ऐसी बीमारी जो वेंट्रिकुलर फीलिंग, अब ये मत कहना सर वेंट्रिकल्स क्या होते हैं, हार्ट का पार्ट है वेंट्रिकल, पढ़ा होगा अच्छे से है ना ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में। वेंट्रिकल फीलिंग जिसको हम डायस्टोलिक फीलिंग डिसफंक्शन भी कहते हैं, अगर यहां प्रॉपर ब्लड नहीं जा रहा है, या मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्टिलिटी यानी कॉन्ट्रैक्टिलिटी को पंप करने के लिए क्या करते हैं, सिकुड़ती है, तो उसको हम लोग सिस्टोलिक डिसफंक्शन भी कहते हैं। अगर हमारे फीलिंग्स नहीं हो रही है तो डायस्टोलिक डिसफंक्शन, और कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पा रहा सही से तो सिस्टोलिक डिसफंक्शन कहलाता है, है ना। ये सब हम लोगों ने पढ़ रखा है वहां पर। What is meaning of congestive in congestive heart failure? तो हार्ट फेलियर में कंजेस्टिव का मतलब क्या होता है, कंजेस्टिव, कंजेशन है ना, जकड़न जैसी। तो कह रहा है fluid buildup in the arms, legs, ankle, feet, lungs and other organ, है ना। इन सब जगहों पर फ्लूइड बिल्डअप हो जाता है, है ना, स्वेलिंग सी आ जाती है। The body become congested, body ऐसा लगता है भर सी गई है, ठीक है। Heart failure also affect the kidneys ability to dispose of sodium and water, ठीक है। सोडियम और वाटर को बाहर निकालने की क्षमता भी कम हो जाती है, तो बॉडी के अंदर फ्लूइड इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। This retained water also increase swelling in the body tissue, जिसको हम एडिमा भी कहते हैं। तो कंजेशन, कहीं ना कहीं बॉडी के अंदर फ्लूइड को इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। हार्ट फेलियर या congestive heart failure means heart failure does not mean that heart has stop. इसका मतलब ये नहीं कि हार्ट काम करना बंद कर दिया, स्टॉप हो गया है working, rather it means that the heart works less efficiently, उतनी क्षमता से काम नहीं कर पा रहा है, लेस एफिशिएंटली काम कर रहा है then normal, जितना कि उसको नॉर्मल कंडीशन में सही से काम करता था उससे कम में काम कर पा रहा है। Due to various possible causes, उसके कई सारे कारण हो सकते हैं। For more detail go to pharmacotherapeutic chapter number 2A। हर बार ये बात बता रहा हूं मैं, उस चैप्टर को पढ़ना अच्छा जरूरी है।
Now classification की बात करें, इसमें कौन कौन से ड्रग्स होते हैं, ठीक है। तो congestive heart failure के जो क्लासिफिकेशंस है वो दो तरीके से मैंने दिखा रखा है, या तो वही है आइनोट्रॉपिक ड्रग्स। आइनोट्रॉपिक्स कौन से होते हैं? जो पंपिंग करने में हेल्प करते हैं, है ना, increase the force of contraction and increase intracellular calcium concentration. Force of contraction को ताकत लगाएंगे या कैल्शियम कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज करवाएंगे, क्योंकि कैल्शियम जब आएगा अंदर तो तेजी से क्या कर पाएगा, वो पंप कर पाएगा, पंप करने से ब्लड जो है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। इसके अंदर कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स, सिंपैथोमिमेटिक्स, अब ये मत कहना कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स क्या होते हैं, ठीक है। फॉस्फोडाइस्ट्रेस 3 इनहिबिटर्स, उनके एक एक एग्जांपल है। Then diuretics, हम सबको पता है डायूरेटिक्स क्या होते हैं, जो टॉयलेट को पास कराएंगे, ठीक है। हाई सीलिंग डायूरेटिक्स और थायजाइड लाइक डायूरेटिक, ये सब हम लोगों ने फर्स्ट ईयर में डिस्कस किया था, तो डायूरेटिक वाले पार्ट से यहाँ से निकाल सकते हैं हम लोग, ये उसके ड्रग्स हैं। Then aldosterone antagonist, अभी भी पढ़ा था हम लोगों ने जो पिछले लेक्चर था उसमें, ठीक है ना, उसमें एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट जिसके अंदर स्पाइरोनोलैक्टोन और एप्लेरिनॉन आते हैं। Inhibitors of renin angiotensin system, इस सिस्टम को भी हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था, ठीक है ना। अल्टीमेटली क्या हमें बीपी कम करेंगे, जैसे कि हार्ट के ऊपर लोड कम आए। वैसोडायलेटर्स, अगेन बीपी कम कर देंगे तो हार्ट के ऊपर लोड कम हो जाएगा, सीधा मुद्दा यहां पर ये है। बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर, ठीक है, एंड अदर्स कुछ यहां पर है, मेटाबॉलिक कार्डियोप्रोटेक्टिव्स या कैल्शियम सेंसिटाइजर्स या लिवोकार्नाइटिन। तो ये क्या है, हमारे पास कैटेगरीज है, कैटेगरीज के अंदर सब कैटेगरीज हैं, ठीक है। एक तरीका तो ये हो गया। और congestive heart failure कोई तुमने पहले याद कर रखा हो तो उसको यूज कर सकते हो, या इसको हम लोग एक चार्ट के थ्रू इस तरीके से याद कर सकते हैं। Drug used in heart failure, positive inotropic drugs, vasodilators और मिसलेनियस ड्रग। ये छोटा हो जाता है, इसके एक एक एग्जांपल हम दे भी रखे हैं, digoxin, dobutamine, milrinone, then ACE inhibitor, nesitride और स्पाइरोनोलैक्टोन दे रखा है, यहाँ पे हाइड्रालाजीन दे रखा है, ठीक है। तो ये इनके एग्जाम्पल के साथ शॉर्ट तरीके में हम लोग इसको भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जिसको पूरा पूरा याद करना है वो पूरा पूरा याद रख सकता है। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। आइनोट्रॉपिक जो फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, हार्ट को पंप करने में बहुत ज्यादा ताकत देते हैं। वैसोडायलेटर, वैसोडायलेट कर जाएंगे तो बीपी कम कर जाएगा, ठीक है। और मिसलेनियस ड्रग्स है, ठीक है, बीटा ब्लॉकर्स और लूप डाययूरेटिक और ACE inhibitor. बेटा ये सारे टर्म्स हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो उम्मीद करता हूं ये लूप डाययूरेटिक्स है ना, जो हम लोगों ने फर्स्ट ईयर में जब मैंने किडनी का पूरा पार्ट समझाया तो वहां पर डिस्कस किया था क्या होते हैं ACE inhibitor. तो अब यहाँ पे देखो बेटा बात ये होती है, जैसे कि हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, हर लेक्चर में बताता चल रहा हूं मैं, कुछ चीजें ऐसी हैं, अब भाई जो चीज़ हम 9th में पढ़ लेते हैं 10th में उसकी डिटेलिंग नहीं होती है, हम आगे बढ़ते हैं। तो उम्मीद ये की जाती है कि पिछला आपको पता होगा, ये समझा चुका हूँ फर्स्ट ईयर में इसीलिए। और ये ACE inhibitor तो अभी पिछले एक दो लेक्चर में समझाया है, तो सारी बातें दिमाग में सेट होनी चाहिए, और नहीं सेट है तो प्लीज वहां पर जाएं, इसको समझ लें। अगर दिक्कत दे रहा है, याद करने की क्षमता ऐसी है तो ऐसी याद कर डालो, तुम्हें लगता है कि नहीं हम पीछे नहीं जाएंगे हम तो ऐसे याद कर लेंगे तो भी ठीक है, और लगता है कि नहीं यार हम तो समझ के पूरा याद करेंगे तो पीछे जाएं, उसको समझें और देखें, ठीक है ना। बीटा ब्लॉकर्स, स्पाइरोनोलैक्टोन। अभी बीटा ब्लॉकर्स क्या होते हैं, जितना बार पीछे जा सकते, अच्छा भूल गए हो, जितनी बार पीछे जाओगे ना उतना वो रिवीजन में आता है, उतना ज्यादा याद होता चला जाएगा। बीटा ब्लॉकर्स यहाँ नहीं तो वहां के लिए तो बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। और फिर बीटा ब्लॉकर्स को तुम अगर पता चला अच्छा बीटा ब्लॉकर्स ये काम करते हैं, तो मान लो कोई तुम्हें बीमारी नहीं पता ना, तो तुम कहते अच्छा ये तो ये काम करते हैं, तो हम यहाँ पे इसको लिख सकते हैं, ये भी चीज तुमको फायदा करेगी। फार्माकोलॉजिकल एक्शन, ठीक है, डिजॉक्सिन की बात कर लें, induce and increase intracellular sodium, ठीक है, सेल के अंदर सोडियम को इंक्रीज करेगी, that will drive an influx of calcium in the heart and cause an increase contractility. तो कहीं ना कहीं फार्माकोलॉजिकल एक्शन की बात करें डिजॉक्सिन की, तो ये कैल्शियम लेवल को बढ़ा रहा है। डोबुटामाइन की बात करें, आइनोट्रोपिक इफेक्ट है, आइनोट्रोपिक इफेक्ट मैंने बता दिया यहाँ पर क्या होता है, increase contractility leading to decrease end systolic volume and therefore increase stroke volume. ठीक है, अब stroke volume and systolic volume एकदम से दिमाग में नहीं आ रहा होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम है ना, क्या क्या होते हैं इसके अंदर जो हार्ट के टर्म्स हैं ये सारे, कोई बात नहीं, आइनोट्रोपिक इफेक्ट तो याद रखो, यानी कि उसकी कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी को इंक्रीज कर दे रहा है। Phosphodiesterase inhibitor improve cardiac contractility, है ना, जो इनहिबिटर्स होते हैं फॉस्फोडाइस्टरेज को रोक देते हैं, उससे क्या होगा, कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी या कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी, हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट करने की क्षमता बढ़ा देगा, जिसे हम आइनोट्रोपी भी कहते हैं। कार्डियक रिलैक्सेशन या lusitropy, lusitropy and inducing vasodilation and has the overall effect of increase cardiac output. Overall क्या करेगा, कार्डियक आउटपुट। तुम सिंपल लिख सकते हो phosphodiesterase inhibitor increase cardiac output, cardiac output को यानी कि हार्ट की पंप करने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। Improvement of left ventricle arterial coupling, जो आपस में कपलिंग का जो रहता है, अब यहाँ प्रोसेस पता होना चाहिए वेंट्रिकल और आर्टेरियल किस तरह से आपस में ब्लड की फीलिंग वगैरह होती है, उसको इंप्रूव कर देता है। And enhance cardiac mechanical efficiency, जो ओवरऑल उसकी क्षमता है उसको बढ़ा देता है। तो सिंपल कुछ नहीं, सब हटा दो यहाँ पर, सिंपल क्या लिखोगे इसके आगे, इंक्रीज करता है कार्डियक आउटपुट को, खत्म। Organic nitrate esters have a direct relaxant effect on vascular smooth muscles, जो स्मूथ मसल्स होते हैं उनको रिलैक्स कर देगा। And the dilation of coronary vessels, अब वेसल्स डायलेट हो जाएंगे तो ब्लड बहुत अच्छे से पहुंचेगा। इंप्रूव ऑक्सीजन सप्लाई, जब ऑक्सीजन सप्लाई अच्छी पहुंचेगी, देखो ये कोरोनरी आर्टरी की बात हो रही है, मसल्स मतलब है ना कोरोनरी, जो कोरोनरी वेसल्स हैं जो ब्लड हार्ट की मसल्स को सप्लाई दे रही है ब्लड, वो डायलेट हो जाती हैं, ऑक्सीजन की सप्लाई अच्छी होती है, जिससे कि वो कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से करेगा। Loop diuretic reduce the sodium chloride, sodium chloride को कम कर देंगे, ठीक है। In the thick ascending limb of loop of Henle, जब ये कम हो जाएगा तो क्या वाटर कम हो जाएगा बॉडी में, वाटर पीछे पीछे निकलेगा, तो उससे क्या आगे ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा, ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा तो हार्ट के ऊपर जोर कम पड़ेगा। तो अल्टीमेटली क्या है, congestive heart failure हमें ओवरऑल कहीं ना कहीं से क्या करना, हार्ट के ऊपर जो जोर पड़ रहा है उसको कम करना है या हार्ट की क्षमता को बढ़ा देना है ना। वर्कलोड बढ़ा है तो क्षमता बढ़नी चाहिए, या जो वर्कलोड बढ़ गया उसको किस तरीके से कम कर दें। तो ये तमाम फार्माकोलॉजिकल एक्शन है जो हम लोगों ने यहाँ ड्रग्स देखी है, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर क्या है, इनके एक एक इफेक्ट, इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन है ना, कि हमारी बॉडी में जाकर के क्या इफेक्ट कर रहे हैं। ओके, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अगर हम देखें इसमें क्या है, फिर आगे क्या है, डोज। डोज जैसे मैंने बताया, जो जो तुम्हें पसंद हो, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन छोड़ दोगे यहां पर, ठीक है, केवल क्या रखनी है, डोज याद रखनी है। अच्छा ये क्या है, Q6 to 12H, Q6H मतलब एवरी 6 our. Q6H का मतलब क्या हो गया, एवरी 6 our या एवरी 6 to 12 our. Clear है बातें? Q6H every 6 our, हर 6 घंटे में, हर 12 घंटे में, इस तरीके से कितने कितनी डोज है, ठीक है। फ्यूरोसेमाइड दे रखा है, ये ओरल था, ये इन्फ्यूजन था, ये ओरल है, कैप्टोप्रिल आ गया, एनालाप्रिल आ गया, लोसार्टन, ठीक है, तमाम यहाँ ड्रग्स they रखे हैं, उनकी क्या दे रखी है, डोज दे रखी है, जो तुमको 4 से 5 अपने याद कर लेनी है। कोशिश करोगे कि हर कैटेगरी में एक एक याद कर लो। क्लियर है? Now indication all types of heart failure. Pharmacotherapeutics में types of congestive heart failure दे रखे हैं, वो सारे यहाँ लिखोगे तो लिखा हुआ है सीधा notes of pharmacotherapeutic chapter 2 and write down, यानी कि वहां जाओ देखो कि टाइप्स कौन से दे रखी है, वो सारी यहाँ लिखनी है। इससे बेटा तुम लोगों का रिवीजन होता रहेगा, ठीक है ना। मैंने कहा ना मैं चाहूँ तो यहाँ लिख सकता था, लेकिन तुम्हारा रिवीजन कैसे होगा, तुम पलटोगे, तुम्हारा पेज पलटना जरूरी है, पीछे जाओगे पलटोगे देखोगे लिंकअप चीजें तो समझ में ज्यादा अच्छे से आएगा, और चीजों को लिंकअप करते हुए चलोगे, लिंकअप करना सीख गए तो चीजें बहुत आसान हो जाएंगी। Contraindication hypokalemia, renal kidney problem है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, प्रेगनेंसी और हाइपरसेंसिटिविटी कॉमन से है, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो ये था अपना छोटू मोटू चैप्टर लेक्चर, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूं ये अगर फार्माकोथेरेप्यूटिक वाला पार्ट पढ़ लिया तो बहुत आसान लग रहा होगा। यहाँ पे बस फिर हमें क्या है, चीजों को याद करना है, बाद बाकी चीजें तो सब सेट हैं, ठीक है। तो पढ़ना है और चीजों को रिवाइज करना है। Okay, all the best.